Class 10th का मैथ्स का चैप्टर नंबर 4 जिसका नाम है Quadratic Equations, इस चैप्टर के एग्जाम्पल नंबर 6 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Chapter 4 का एग्जाम्पल नंबर 6 सॉल्व करते हैं। A charity trust decides to build a prayer hall having a carpet area of 300 square meters. एक ना charity trust है और charity trust ने एक prayer hall बनाना है और हॉल का जो carpet area है उसकी वैल्यू आपको दे रखी है 300 square metres. ये जो लिखा हुआ है ना having a carpet area of 300 square metres, इसका मतलब ये है कि हॉल के बेस का जो एरिया है ना उसकी वैल्यू 300 मीटर स्क्वायर होनी चाहिए। हॉल का जो बेस है वो रेक्टेंगल की शेप में होता है, तो उस रेक्टेंगल का जो एरिया है उसकी वैल्यू 300 मीटर स्क्वायर होनी चाहिए। With its length 1 metre more than twice its breadth. ये लेंथ और ब्रेड्थ के बीच में एक और कंडीशन दे रखी है कि जो लेंथ की वैल्यू है ना is 1 metre more than twice its breadth. तो यहां से हम लेंथ और ब्रेड्थ के बीच में एक इक्वेशन बना लेंगे। What should be the length and breadth of the hall. अब हॉल की लेंथ और ब्रेड्थ की एग्जैक्ट वैल्यू आपने कैलकुलेट करनी है। क्वेश्चन क्लियर हो गया। एक charity trust है, उन्होंने prayer hall बनाना है। अब हॉल का जो बेस है उसका एरिया होना चाहिए 300 square metres. हॉल के बेस का एरिया, हॉल का जो बेस है वो रेक्टेंगल की शेप में होता है, तो रेक्टेंगल का एरिया 300 होना चाहिए। और एक और कंडीशन दे रखी है, रेक्टेंगल की जो लेंथ है ना it is 1 metre more than twice its breadth. और लेंथ और ब्रेड्थ की एग्जैक्ट वैल्यू हमने कैलकुलेट करनी है। अब सॉल्यूशन के ऊपर आते हैं। रेक्टेंगल की ब्रेड्थ क्या होगी? हॉल का जो बेस है वो रेक्टेंगल की शेप में होता है ना, उसकी ब्रेड्थ क्या होगी भी हमें क्या पता क्या होगी, तो हम उसे x मान लेते हैं। Let the breadth of the hall be x metre. अब लेंथ के रिगार्डिंग हमें कंडीशन ये दे रखी थी ना, ये देखो ये वाली जो लाइन है ना, इसको बस मैथमेटिकल फॉर्म में कन्वर्ट कर देना है। ये लेंथ तो हमने भी लिखा लेंथ, आगे लिखा हुआ है ना is 1 metre more. 1 metre more का मतलब है कि 1 ऐड करना है, लेकिन जो भी प्लस या माइनस करना होता है ना उसे बाद में लिखते हैं, पहले वो लिखते हैं जो कि then के आगे लिखा होता है। Then के आगे लिखा हुआ है ट्वाइस इट्स ब्रेड्थ, तो ब्रेड्थ का पहले आपने ट्वाइस करना है, ब्रेड्थ को 2 से मल्टीप्लाई करना है, उसके अंदर फिर आपने 1 ऐड करना है, तो वो लेंथ के बराबर होगा। Length is 1 metre more than twice its breadth. Clear हो गया। लेंथ इसका मतलब is equal to 1 metre more का मतलब 1 प्लस करना है, और आगे लिखा हुआ था ना ट्वाइस इट्स ब्रेड्थ, मतलब ब्रेड्थ को पहले 2 से मल्टीप्लाई करना है, उसमें 1 ऐड करना है, तो वो लेंथ के बराबर है। ये हमें क्वेश्चन में ही दे रखा था।
अब ब्रेड्थ को तो हमने x माना हुआ है, तो ब्रेड्थ की जगह पे x लिख देते हैं, तो लेंथ की वैल्यू बन जाएगी two x plus one. Clear हो गया? तो ब्रेड्थ कितनी है, x है, और लेंथ कितनी है, टू एक्स प्लस वन है उसकी वैल्यू। अब क्वेश्चन में ये जो थ्री हंड्रेड है इसे भी तो यूज करना है, एरिया दे रखा था ना, हमें ये पता है एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ। अब एरिया की जगह पे आपने थ्री हंड्रेड पुट करना है, लेंथ की जगह पे ये लेंथ की value two x plus one और जो ब्रेड्थ है उसे हमने एक्स माना हुआ था, तो ये हमारी इक्वेशन बन जाएगी यहां से। इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं, x multiply by two x is equal to two x square, और x को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो x आता है। ये जो थ्री हंड्रेड है इसे भी इस तरफ ले आओ तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, माइनस थ्री हंड्रेड बन जाएगा। तो two x square plus x minus three hundred is equal to zero, ये हमारी इक्वेशन बन गई है। इज इक्वल टू जीरो आप लेफ्ट हैंड साइड पे लगाओ या फिर राइट हैंड साइड पे लगाओ, एक ही बात है। यहां तक क्लियर हो गया। आगे चलते हैं, अब इस इक्वेशन को सॉल्व करके ना x की एग्जैक्ट वैल्यू निकाल लेते हैं। तो QuadraticEquations हमने बना ली थी और अब इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हम क्वाड्रेटिक फॉर्मूला वाले टेक्निक को यूज करेंगे। सबसे पहले आपने a, b और c की वैल्यूज को लिस्ट करना होता है। जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है, जो एक्स स्क्वायर के आगे नंबर लिखा होता है वो a की वैल्यू होती है, तो a की वैल्यू टू है। जो x का कोफिशिएंट होता है, x के आगे जो नंबर होता है वो b की वैल्यू होती है। यहाँ पे x के आगे कोई नहीं है, जिसका कोई नहीं होता उसका वन होता है, तो b की वैल्यू, b की वैल्यू वन है। और जो कांस्टेंट टर्म है ये c की वैल्यू होती है, तो c की वैल्यू माइनस थ्री हंड्रेड है। A, B और c की वैल्यूज को लिस्ट कर दोगे। उसके बाद आपने एक डिस्क्रिमिनेंट निकालना होता है। डिस्क्रिमिनेंट को d से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है b square minus four a c. अब b की जगह पे वन पुट करना है, a की जगह पे टू पुट करना है और c की जगह पे माइनस थ्री हंड्रेड पुट करना है। तो ये b, a और c की रिस्पेक्टिव वैल्यूज आपने पुट कर देनी है। वन का स्क्वायर वन ही होता है और इन सबको मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी फोर हंड्रेड आ जाता है। तो ऐड करके टू फोर जीरो वन आ गया, तो ये d की वैल्यू आ गई है। D की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है ना, तो इसका मतलब इस इक्वेशन के रियल रूट्स होंगे। उसके बाद आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला यूज करोगे और क्वाड्रेटिक फॉर्मूला यूज करके हम x की एग्जैक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं। X is equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. ये क्वाड्रेटिक फॉर्मूला आपको अच्छे से याद होना चाहिए। X is equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. अब वैल्यूज पुट करते हैं। ये माइनस फॉर्मूले का माइनस है और b की वैल्यू वन है। फिर यहाँ पे ये b square minus four a c है ना, ये b square minus four a c की वैल्यू तो हमने कैलकुलेट की हुई है, टू फोर जीरो वन आ रही है। तो ये b square minus four a c की जगह पे आपने उसकी वैल्यू पुट कर देनी है टू फोर जीरो वन, और a की वैल्यू टू थी तो a की जगह पे ये टू पुट किया। ये देखो a की वैल्यू टू है।
माइनस वन का minus one as it is. ये टू फोर जीरो वन के आपने प्राइम फैक्टराइजेशन कर देनी है, सेवन से डिवाइड हो रहे हैं ना, पहले सेवन से डिवाइड करके थ्री फोर्टी थ्री आएगा, ये आपको याद होना चाहिए, सेवन का क्यूब है तो तीन बार सेवन और आने वाला है। तो ये टू फोर जीरो वन को उसके प्राइम फैक्टर्स की फॉर्म में ब्रेक कर दिया, ये सेवन का पेयर बन गया ना, तो इन दोनों सेवन में से एक सेवन बाहर आएगा और लास्ट में जो दो सेवन है इन दोनों में से भी एक सेवन बाहर आएगा, तो seven multiply by seven is equal to forty nine, तो ये सॉल्व होने के बाद फोर्टी नाइन रह जाएगा और डिनोमिनेटर में two multiply by two four, तो वो फोर ही बचेगा। यहाँ तक क्लियर हो गया। इसके आगे चलते हैं अपना। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया ना, अब इसके आगे सॉल्व करते हैं। X is equal to minus one plus minus forty nine by four, यहाँ तक अब पहुंच गए थे। इसके बाद अब आपको दो केस बनाने पड़ेंगे। केस वन में आपने पॉजिटिव साइन लेना है और केस टू के अंदर आपने नेगेटिव साइन लेना होगा। एक बार प्लस का साइन लेना होता है, एक बार माइनस का साइन लेना होता है। तो जब प्लस का साइन लेंगे तो बनेगा x is equal to minus one plus forty nine upon four. ये देखो x is equal to minus one plus forty nine upon four. ये फोर्टी नाइन में से वन माइनस करेंगे तो फोर्टी एट रह जाएगा, फोर्टी एट को फोर से डिवाइड करेंगे तो ट्वेल्व आ रहा है, तो इसका मतलब x की वैल्यू ट्वेल्व है। और x हमने माना हुआ था हमारा जो हॉल है ना prayer hall, उसकी ब्रेड्थ को, तो इसका मतलब है कि जो ब्रेड्थ है वो ट्वेल्व मीटर होगी। तो लेंथ थी टू एक्स प्लस वन, यहाँ पे x की जगह पे ट्वेल्व पुट करो, twelve multiply by two is equal to twenty four, twenty four plus one is equal to twenty five, तो लेंथ की वैल्यू ट्वेंटी फाइव मीटर आ जाती है। तो ब्रेड्थ अगर ट्वेल्व मीटर है तो लेंथ ट्वेंटी फाइव मीटर होगी। ये हमारा आंसर आ गया। अब केस टू पे आते हैं। केस टू पे आपने माइनस के साइन को लेना है, तो minus one minus forty nine by four, इसको सिंप्लीफाई करके माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव आ रहा है। इस वाली वैल्यू को ना रिजेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि नेगेटिव आ रही है। जो ब्रेड्थ है ना वो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती। किसी भी तरह की जो लेंथ होती है ना, it can never be negative, वो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे सिंप्लीफाई करने के बाद एक नेगेटिव वैल्यू आ रही है ना, इसलिए इसे रिजेक्ट करना पड़ेगा। और रीजन आप ये दे सकते हो because breadth can never be negative. तो यही हमारा आंसर है। जो prayer hall है उसकी ब्रेड्थ ट्वेल्व मीटर होगी और लेंथ ट्वेंटी फाइव मीटर होगी, तो twelve metre and twenty five metre, this is the answer.